Hello dear all, our today's topic is First in the World, which is lesson number 51 from your GK book. If आपको वीडियो पसंद आता है, so वीडियो को लाइक कीजिए. अगर आप चैनल पर नए है, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए. इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि मेरा कोई भी न्यू वीडियो आएगा, तो आपको सबसे पहले नॉटिफिकेशन मिल जाएगी. Okay, so let's start. Okay, so this is your chapter number 51, First in the World, है ना? मतलब इसका मीनिंग ये है कि सबसे पहले जो चीज जिसने की है, वो किसने की है, उसका नेम क्या है, तो वो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, जैसे कि पूरे वर्ल्ड में First Prime Minister कौन बनी थी, पूरे वर्ल्ड में First Women Prime Minister कौन बनी थी, ठीके ना? तो कहां की बात हो रही है, इंडिया की बात नहीं हो रही है, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है, ना? कि वर्ल्ड में First, पूरे वर्ल्ड में First कौन, किसने मून पर लैंड किया था, है ना? तो ये सब हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, तो कुछ खास मतलब चैप्टर तो बहुत important है बट यह है कि आपके सामने स्क्रीन में answer दिख रहे हैं first का answer यही है second का यह third का यह fourth का यह मुझे कुछ नहीं करना है मुझे read करना है और आपको बस explain करना है ठीक है आपके जिसके passbook है सबके पास answer आप लोग के पास सामने ही लिखे हुए है ठीक है ना तो कुछ ऐसा नहीं है कि मुझे अलग से कुछ answer बताना है आपके कुछ करना है सारा कुछ आपके chapter में जो आपको screen में show हो रहा है जिसके passbook है तो उसके पास भी वो already होगा ठीक है ना ओगे so फटा फट से मैं read कर देती हूँ आप लोग ध्यान से बस एक बाद देख लो सुन लो और बस answer आपके सामने ही है ठीक है so first is first person to land on moon सबसे पहले चांद पर कौन गया था बात किसकी हो रही है पूरे world की है ना पूरे world में पूरे world में सबसे पहले चांद पर कौन गया था ठीक है so answer is neil armstrong ठीक है answer is neil armstrong first person to go into space सबसे पहले space में कौन गया था पूरे world में ठीक है so answer is yuri gagrin okay yuri gagrin ठीक है so जैसे कि आप देखते जाओ यहाँ पर screen में यह first आपको दिख रहा है यह photo है neil armstrong की ठीक है फिर number second कहाँ पर है number second है यह ठीक है यह कौन है यह है yuri gagrin ठीक है मतलब इनका photo भी बना हुआ photo में numbers लिखे हुए तो आपको दूरने में दिककत नहीं होगी ठीक है अब जाओ number third में first women to go into space देखो सबसे पहले person जो space में गए थे वो थे यूरी gagrin ठीक है अब बारी आती है कि world में सबसे पहली महीला सबसे पहली women कौन थी जो space में गई थी ठीक है so answer is valentina teraskova ठीक है valentina teraskova अब third यहाँ पर कहाँ पर है यह दिखां आपको यह नंबर third यह जो photo बनी हुई है कौन है valentina teraskova ठीक है अब बचाओ number four this is number four first person to climb mount Everest सबसे पहले mount Everest चेहने वाले लोग कौन है ना तो इसकी दो answer ने दो लोग ने चाड़ा था ठीक है first है first क्या है एक है Edmund Hillary and second है Tansing Nogge, ठीक है first है Edmund Hillary and second Tansing Nogge ठीक है सु यहाँ पर देखो यह है Edmund Hillary यह इनका photo है और यह यह जो double star बना हुआ है यह कौन है Tansing Nogge ठीक है यह है Edmund Hillary यह है Tansing Nogge ठीक है यह कुछ नहीं सबसे पहले मांट एवरेट्स चढने वाली परसन है अब जाओ नूमबर फाइव फस्ट फॉरेंड इंवेडर टू इंडिया तीजिए सबसे पहले फॉरेंड से जो आक्रमड हुआ था इंडिया में तो सबसे पहले फॉरेंडर इंवेडर कौन था इंवेडर ठीक है अलेक्जाणडर डग्रेट ने यह सबसे पहले हमारे हां क्या किया था सबसे पहले आख्रमड किया था है ना foreign country क था यह सबसे पहले किया था इंडिया पर ठीक है कॉन है नमबर फाइब में आप इमेज बनी हुई है यह नमबर फाइब यह है अलेक्जेंडर दग्रेट ठीक है अब जाओ नमबर सिक्स में फर्स्स परसंटू रीच नौथ पोल नौथ पोल में सबसे पहले कौन परसंट गए थे उनका नेम क्या था सो आंसर इस रोबर्ट पेरी ओ पर्स परसंट भी हमने किया ना तो 6 का यह रोबर पेरी जो अभी मैंने बताया वो नहीं थे यह रोबर पेरी नमबर सिक्स यहां लिखा है ना तो यह है रोबर पेरी यह सबसे पहले नौर्थ पोल में गए थे ठीक है अब आपका जो 7 परसंट परसंट फिर साउथ पोल South pole में सबसे पहले गए थे Ametsen Emetsen गए थे Emetsen का फोटो है number 7 वाला Robert Perry number 6 में So North pole में सबसे पहले Robert Perry जिनका फोटो यह है South pole में सबसे पहले कौन गए Emetsen Next आ जाओ First women president पूरे world में first women president कौन बनी है न सबसे पहले पूरे वर्ल्ड की सबसे पहली महिला रास्ट्रपती कौन बनी सो उनका अंसर क्या है यह देखो मारिया एस्टेला पैरन ठीक है कहां पर बनी थी अर्जेंटीनम ओके ओके नमबर एट की बात हो रही है न अभी नमबर एट में हम आएंगे मैंने आपको नमबर नाइन बताया हम आए नमबर एट में फर्स्ट विमन प्राइम मिनिस्टर सबसे पहले महिला प्रधान मंत्री कौन बनी ठीक है नमबर सेवन में आए सबसे पहले महिला प्रधान मंत्री कौन बनी पूरे World में तो वो बनी कौन? उनका नेम ये है ये मैंने सर्कल किया जिसमें ईनका नेम है सिरी मावो बंडारनिके सिरी मावो बंडारन नईक मतलब ये यहाँ का नेम नहीं है ये कहां की थी? ये श्री लंका की ठीके ना? तो सबसे पहले Women Prime Minister कौन बनी थी Shri Lanka की एक महीला थी, वो सबसे पहले Women Prime Minister बनी थी पूरे वर्ल्ड में, ठीक है ना कहां की थी, वो Shri Lanka की थी ठीक है, अब आजाओ नमबर 8 में अब हम आएंगे नमबर 9 में, अभी 8 हो गया हम आते हैं नमबर 9 में, ठीक है First Women President अब First Women, देखो First Women Prime Minister तो Shri Lanka से बनी थी, ठीक है Prime Minister का मीनिंग होता है प्रधान मंत्री President का मीनिंग क्या होता है, रास्टरपती तो नमबर 9 क्या है, नमबर 9 में ये बोला है कि First Women President कौन थी, ठीक है, जो सबसे पहले पूरे वर्ल्ड में, वो थी Maria Estella Perrin Maria Estella Perrin, ठीक है Maria Estella Perrin, जिसमें मैंने Circle बनाया, ये अर्जेंटीना से थी ये सबसे पहले पूरे वर्ल्ड में Women President बनी ठीक है ना, मतला, mostly क्या, पहले क्या Males ही बनते थे, है ना President हो गया Prime Minister, बट जो सबसे पहले महीला President बनी, वो कौन बनी, Maria Estella Perrin, ठीक है और नमबर अभी हमने 8 देखा था तो 8 में स्री लंका से Prime Minister बनी थी, शिरी मावो, उनका देखो, वो ये है, ठीक है और अभी किस की बात हुई, अभी Maria Estella की बात हुई, तो वो है, नमबर 9 So, she is, यहाँ अभी मैंने टिक लगाया यह है, Maria Estella Perrin अब जाओ, नमबर लास्ट में ठीक है The Tourist to Space First Tourist to Space है न, इस पेस में जाने वाला पहला यात्री, तो कौन थे वो, Danish Tito Danish Tito, ठीक है इस पेस में जाने वाले पहले यात्री कौन थे Danish Tito ठीक है, अब इनका फोटो कहा है नमबर टैन देख लो आप, यह है नमबर टैन, यह यह कौन है, Danish Tito तो कहाँ पर यह Space में जाने वाले पहले यात्री थे ठीक है न, सो इसी के साथ साथ क्या हो जाता है देखो बेटा, सीरी सी बात है, इस चैप्टर में कुछ ऐसा था नहीं कि मैं आपको कुछ अलग से आंसर बताओं, आंसर आपके सामने स्क्रीन में आपको दिखाई दे ही रहे थे ठीक है, और सामने ही आंसर लिखा हुआ है, ओके सो मैंने जस्ट आपको रीट करके थोड़ा सा पढ़के आपको समझा दियो, पिक्चर बता दी कि ये इनका फोटो है, ठीक है ना इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर 51, फर्स इन दवर्ल्ट हो जाता है, फिनिश ठीक है ना, इफ कोई डाउट हो वैसे तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि आंसर तो क्या है, सब बुक में है ही है ना, तो फिर भी कुछ हो तो आप लोग पूछ सकते हो, ओके ना, बाबाई, ठीक क्या, थैंक्यू सो मच